So hello guys, welcome back to my YouTube channel Abhinay Gupta education classes. So guys, अगर आप भी शेयर मार्केट में Option trading करते हैं तो आप लोगों ने भी ITM, ATM and OTM का नाम जरूर सुना होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को कन्फ्यूजन भी हुआ होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं इससे रिलेटेड सारा कन्फ्यूजन दूर कर दूंगा एंड विद एग्जाम्पल के साथ आपको समझाऊंगा कि ITM, ATM and OTM Kya hota hai. सो गाइस, ये वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक जरूर देखें, जिससे आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। एंड दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात ये आती है कि आपके जो ऑप्शंस होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों, आपके ऑप्शंस तीन प्रकार के होते हैं। आपका पहला ITM होता है, ATM होता है और आपका OTM होता है। तो ITM की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है in the money, ATM at the money and आपका जो OTM होता है उसकी फुल फॉर्म होती है आउट ऑफ the money. अब दोस्तों, इसको हम लोग बिल्कुल आपका ऑप्शन चेन में समझते हैं कि इसे हम लोग किस प्रकार समझ सकते हैं और इसका यूज हम लोग किस प्रकार कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम लोग चलते हैं चार्ट पर। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके दो बार ITM, ATM and OTM है और इस साइड में आपका ITM, ATM और OTM है। तो दोस्तों, इस साइड वाले जो क्या हैं, ये सारे आपके कॉल के हिसाब से बनाए गए हैं और इधर वाले आपके क्या हैं, पुट के हिसाब से बनाए गए हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ITM, ATM और OTM होता क्या है। तो दोस्तों, अगर आप लोग मान लीजिए कोई भी कॉल का ऑप्शन खरीदते हैं, ठीक है, तो वो आप किस में खरीदेंगे, या तो ITM में खरीदेंगे या फिर ATM में खरीदेंगे या फिर आप OTM में खरीदेंगे। तो ITM जो होता है वो इन द मनी होता है, मतलब कि जो आपके प्रीमियम अचीव हो चुके हैं वो आपके किस में आते हैं, ITM के अंदर आते हैं। एंड जो आपका प्रीमियम चल रहा है, स्ट्राइक प्राइस चल रहा है, वो आपका एट द मनी होता है। एंड जिसको आप अचीव करना चाहते हैं या मार्केट अचीव करना चाहती है वो आपका OTM होता है। अब इसे हम लोग और सरल भाषा में समझते हैं। तो ITM वो प्राइजेज होते हैं जिनको मार्केट अचीव कर चुका है। मान लीजिए ये हमें क्या करना है, मान लीजिए मार्केट अभी आपकी चल रही है इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन रुपये पर, ठीक है, और इसे और बढ़ना है तो बढ़ेगी तो कितनी होगी, इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन है, इक्कीस हज़ार चार सौ होगी, इक्कीस हज़ार सात चार सौ पचास होगी, इक्कीस हज़ार पाँच सौ होगी। तो ये कौन वाले हैं, ये आपके OTM हैं। इनको अभी मार्केट ने क्या किया है, अचीव नहीं किया है। तो इस साइड वाले को ऑप्शन क्या हो जाएंगे आपके, OTM ऑप्शन हो जाएंगे। एंड दोस्तों, अब इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन पर चल रही है तो इसका मतलब क्या हुआ कि इक्कीस हज़ार तीन सौ पचास इक्कीस हज़ार तीन सौ, इक्कीस हज़ार दो सौ पचास, ये सब मार्केट क्या है, अचीव कर, अचीव जो है करते हुए आई है। अब कहाँ पर है, इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन पर। तो ये ऊपर वाले जो भी हैं आपके प्रीमियम, ये क्या हो जाएंगे, ये आपके इन the money हो जाएंगे। एंड दोस्तों आपका जो OTM है, जहाँ पर मार्केट चल रही है, ठीक है, वो आपका क्या होता है, ATM होता है। आपका जो स्ट्राइक प्राइस है इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन रुपये, इसके जो बिल्कुल करीब में होता है, ठीक है, वो आपका क्या होता है, एट the money होता है। तो ये वाला ऑप्शन क्या है आपका, एट the money है। ये सारी बातें किसके लिए हैं, ये सारी बातें आपके कॉल के लिए हैं, ठीक है। अब दोस्तों अगर बात करते हैं हम लोग पुट के लिए, तो पुट में क्या होता है, इसका बिल्कुल अपोजिट होता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसमें ITM कहाँ पर है, ITM इसमें नीचे है। ATM जहाँ पर आपका कॉल का ITM है वहाँ पर आपका पुट का भी ATM है, ठीक है। OTM आपका यहाँ पर ऊपर है, लेकिन आपका कॉल में ITM क्या है, ऊपर है, और पुट में ITM नीचे है। कॉल में OTM नीचे है और पुट में OTM ऊपर है। इसका मतलब क्या है, अब बात करते हैं हम लोग पुट की। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं पुट की, तो पुट का मतलब क्या होता है कि आपके हिसाब से मार्केट क्या है, नीचे जाने वाली है, ठीक है। अब मार्केट अभी कितने पर खड़ी है, इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन पर। अब अगर ये नीचे गिरेगी तो कितना गिरेगी, इक्कीस हज़ार तीन सौ पचास होगी, इक्कीस हज़ार तीन सौ होगी और इक्कीस हज़ार दो सौ पचास होगी। तो ये गिरने के लिए है, ठीक है। तो मार्केट जब गिरेगी तब ये आपके स्ट्राइक जो हैं कवर होंगे। तो अभी ये कवर नहीं हुए हैं, अभी इन्हें मार्केट ने अचीव नहीं किया है, तो ये आपके क्या हो जाएंगे, ये आपके OTM हो जाएंगे। और जहाँ पर मार्केट अभी चल रही है वो वाला आपका क्या हो जाएगा, आपका ATM हो जाएगा। और जो मार्केट अचीव कर चुकी है, ठीक है, मान लीजिए इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास पर थी, ठीक है, उसने क्या किया, मार्केट गिरी अगर, तो पहले इक्कीस हज़ार पाँच सौ पर गई, फिर इक्कीस हज़ार चार सौ पचास पर गई, फिर इक्कीस हज़ार चार सौ पर गई, अभी इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन पर है। तो पुट के हिसाब से ये क्या हो गए, इसके लिए ITM हो गए। इन सबको मार्केट अचीव कर चुकी है। अब अचीव करना किसको बाकी है, आपके OTM वाले जो हैं उनको अचीव करेगी तो मार्केट आपके पुट साइड में जाएगी, ठीक है। I hope दोस्तों यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब बात करते हैं एग्जाम्पल की। तो दोस्तों हम लोग इसे एग्जाम्पल के थ्रू भी एक बार ज़रूर समझ लेंगे। तो चलिए चलते हैं एग्जाम्पल पर। तो दोस्तों यहाँ पर आपका कॉल का एग्जाम्पल लिया हुआ है हमने, इसे हम लोग आसान भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। अब दोस्तों मान लीजिए कि निफ्टी का जो प्राइस है वो बारह सौ है, मान लीजिए, या ये क्या है आपका एट the money है। अभी निफ्टी जो है वो बारह सौ पर चल रही है। अगर इसको बढ़ना होगा तो किधर बढ़ेगी, इस, इस साइड में बढ़ेगी ना, बारह सौ पचास, फिर तेरह सौ, फिर तेरह सौ पचास, फिर चौदह सौ, ऐसे बढ़ेगी ना। तो मार्केट अभी क्या है, अचीव करना किसको है, इस साइड वाले को, मतलब OTM वाले को मार्केट क्या करेगी, अचीव करने की कोशिश करेगी। एंड दोस्तों ITM कौन सा हुआ, ITM हुआ जो मार्केट अचीव कर चुकी है, अभी 1200 पर चल रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि मार्केट 1100 और 1150 ये अचीव कर चुकी है, ठीक है। तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, ITM कहेंगे। किसके मुताबिक, आपके कॉल के मुताबिक। इतनी बात आप लोग को समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं पुट के लिए। अब मान लीजिए वो तो हमने कॉल के लिए देख लिया, अब मान लीजिए मार्केट पुट के लिए है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि मान लीजिए यही सेम रूल कि मार्केट अभी क्या है आपका बारह सौ पर चल रही है, ठीक है। मान लीजिए मार्केट अभी कहाँ चल रही है, आपके बारह सौ पर चल रही है, और मार्केट को गिरना है तो गिरेगी तो कम होगा ना प्राइस, तो पहले ग्यारह सौ पचास अचीव करेगी, फिर ग्यारह सौ अचीव करेगी, ठीक है, फिर एक हज़ार पचास अचीव करेगी, फिर एक हज़ार अचीव करेगी। तो ये गिरने, गिरने के लिए ना, तो यहाँ पर OTM कौन सा हो गया, OTM आपका ये वाले प्राइस का क्या हो गया, आपके OTM हो गए। एंड दोस्तों इसका ITM क्या हो गया, ITM हो गया ये वाले प्राइस। क्यों? क्योंकि मार्केट तो अभी बारह सौ पर चल रही है और इसने तेरह सौ को अचीव कर लिया है, बारह सौ पचास को अचीव कर लिया है, और अब कहाँ पर है, अब ये आपकी बारह सौ पर है। अगर और गिरेगी तो ग्यारह सौ पचास को अचीव करेगी, फिर ग्यारह सौ को अचीव करेगी, फिर एक हज़ार पचास को अचीव करेगी, फिर एक हज़ार को अचीव करेगी। तो इस प्रकार ITM, ATM and OTM काम करते हैं। तो I hope दोस्तों यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। एक बार हम लोग फिर से चार्ट पर चलते हैं। तो दोस्तों ये आपका चार्ट आ गया। आप यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अगर ये आपका इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन है, नीचे की साइड जाएगी, मतलब कि एरो हमने नीचे बनाया है क्योंकि कॉल के लिए मार्केट नीचे की तरफ बढ़ेगी। हालांकि मार्केट जाएगी ऊपर की ओर, जब बढ़ेगी तो मतलब ऊपर की ओर जाएगी, लेकिन कॉल के लिए यहाँ पर नीचे की साइड में तो हमने यहाँ पर नीचे एरो बना दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जब भी मार्केट अगर इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन है, अब बढ़ेगी तो इक्कीस हज़ार चार सौ होगी, इक्कीस हज़ार साढ़े चार सौ होगी, इक्कीस हज़ार पाँच सौ होगी। इस प्रकार ये आपके OTM प्राइस हो जाएंगे और ITM आपके ये हो जाएंगे। और जो आपका स्पॉट प्राइस चल रहा है इक्कीस हज़ार तीन सौ बावन, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, ATM हो जाएगा। तो दोस्तों I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, आपको समझ में भी आई होगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाएं, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप लोग ये ज़रूर बता देना कि अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको उस टॉपिक पर वीडियो बना के दूं। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।